हेलो स्टूडेंट्स, आज आपका टॉपिक है LINEAR EQUATIONS। ठीक है, तो इसमें हम कुछ बैकग्राउंड पढ़ेंगे पहले और उसके बाद फिर मेन टॉपिक पर आएंगे LINEAR EQUATIONS पर। ओके, तो पहला दिया हुआ है मैथमेटिकल सेंटेंसेस। तो इसमें क्या होता है वो देखते हैं हम। यहाँ पर कोई भी हमें यहाँ पर नंबर्स की फॉर्म में या कुछ भी कोई भी हमने स्टेटमेंट दे दिया मैथमेटिकली। ठीक है, अब वो ट्रू भी हो सकता है फॉल्स भी हो सकता है। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए twelve plus five equal to seventeen, of course seventeen होता है तो ये ट्रू है। ठीक है, अब यहाँ पर देखो एट प्लस फोर यानी कि एट प्लस फोर तो ट्वेल्व होता है, फिर बोला है लेस देन सिक्सटीन, मतलब इधर का जो पार्ट है लेफ्ट हैंड पार्ट या लेफ्ट हैंड साइड जो है सिक्सटीन से लेस होनी चाहिए। ठीक है, ये इसने बताया है, तो रियल में ट्वेल्व लेस देन सिक्सटीन हाँ ट्रू है, तो इसका मतलब ये भी ट्रू है। ठीक है, अब इसको देखते हैं, ये nine, nine is greater than eleven, that mean eight seven और टू नाइन होते हैं। ठीक है, तो ये फॉल्स है। तो ये सब क्या है, इस तरीके की सिचुएशन दी है, वो फॉल्स भी हो सकती है ट्रू भी हो सकती है। ठीक है, तो such a mathematical sentence which may either true और फॉल्स बट नॉट बोथ, दोनों सेम टाइम, ऐसा इसमें कहीं भी नहीं दिया होगा जो दोनों ट्रू भी हो और फॉल्स भी हो, कंफ्यूजन नहीं होगी, या तो फॉल्स होगा या ट्रू होगा। ठीक है, नोन एज मैथमेटिकल स्टेटमेंट, उसको मैथमेटिकल स्टेटमेंट बोलते हैं, वो ट्रू हो सकता है या फॉल्स हो सकता है। ठीक है, कोई भी स्टेटमेंट। फिर आता है ओपन सेंटेंसेस। ओपन सेंटेंसेस में क्या होता है, मैथमेटिकल सेंटेंसेस कंटेनिंग वेरिएबल्स। अब इसमें वेरिएबल्स आ जाएंगे। वेरिएबल हम पीछे जो चैप्टर हमने पढ़ा था एल्जेब्राइक एक्सप्रेशन, उसमें भी हमने वहां पर पढ़ा था ऐड करना सब्ट्रैक्ट करना, तो वेरिएबल्स क्या होते हैं पता होना चाहिए आपको। ओके, तो वेरिएबल्स की बहुत सारी वैल्यूज हो सकती हैं, मतलब अलग अलग वो वैल्यू कंटेन कर सकता है। ठीक है, तो containing variables depend upon the values of variable for their truth और फॉल्सिटी। ठीक है, तो यहाँ से डेफिनेशन देखिए, mathematical sentence which contains a variable such that it may true और false depending on the values of the variable. ठीक है, अब ये सिचुएशन को देखिए यहाँ पर x plus five equal to sixteen. ठीक है, अब इसको यहाँ पर समझते हैं इसका मतलब क्या है, x plus five equal to sixteen. ठीक है, आपको शायद दिखना रहा हो इससे, ओके ये ले लो। ठीक है, अब यहाँ पर x की कोई भी वैल्यू रखिए आप, x variable है यहाँ पर, तो वेरिएबल यही है, पूरी स्टेटमेंट जो दी हुई है यहाँ पर वेरिएबल x है। अब इसकी कोई वैल्यू यहाँ पर रखिए, चलो अपनी मर्जी से मैं कुछ भी रख देता हूँ, वन रख देता हूँ मैं, one plus five equal to sixteen. ठीक है, यानी कि x की वैल्यू x इक्वल टू वन के लिए ये फॉल्स है, बोला है ना फॉल्स भी हो सकता है ट्रू भी, तो ये फॉल्स है क्योंकि सिक्स इक्वल टू सिक्सटीन कभी नहीं हो सकता। ठीक है, चलो कुछ भी रखो, टू रख के देखते हैं, तो टू रखेंगे तो इसकी जगह टू रखेंगे तो टू प्लस फाइव सिक्सटीन हो जाएगा, तो भी सही सही नहीं है, गलत है। ठीक है, इस तरह आप कुछ भी यहाँ पर रखते चले जाइए, रखते चले जाइए। ठीक है, अब यहाँ पर मैं अगर इलेवन रख देता हूँ, यहाँ पर eleven plus five equal to sixteen, हाँ ये सही हो रहा है। अब देखो यहाँ पर दो, दो पार्टीशन, दो पार्ट कर देते हैं कि x की कौन सी वैल्यूज के लिए वो फॉल्स आ रहा है और x की कौन सी वैल्यूज के लिए वो ट्रू आ रहा है। इनफैक्ट ट्रू तो एक ही वैल्यू के लिए आ रहा है क्योंकि यहाँ पर इक्वालिटी है। ठीक है, आगे आपको समझ आ जाएगा। अब यहाँ पर इलेवन के लिए तो ट्रू है, और यहाँ बाकी सबके लिए इलेवन के अलावा कोई भी नंबर लेते हैं वन टू थ्री फोर या कोई नेगेटिव या वट कोई नंबर, तो उनके लिए फॉल्स आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या दिया है, दो कैटेगरी आ गई, ठीक है। अब यहाँ पर सेट ऑफ वैल्यूज की बात कर रहे हैं, set of all those values of the variable which convert an open sentence into true statement, ठीक है, इसको ट्रुथ सेट कहेंगे या सॉल्यूशन सेट। तो यहाँ पर जो ये हमने देखा था कि जिसके लिए वो ट्रू हो रहा है, ठीक है, अभी इलेवन आया, ठीक है, इलेवन तो एक ही नंबर आया जिसके लिए वो ट्रू हो रहा है, तो यहाँ पर एक ऐसा सेट ले लिया, इसको हम ट्रुथ सेट बोलेंगे, ठीक है, या सॉल्यूशन सेट बोलेंगे, जिसके लिए ये सेटिस्फाई हो रहा है, यानी जिसके लिए स्टेटमेंट ट्रू हो रहा है और इसके लिए फॉल्स हो रहा है, ठीक है, वो ट्रुथ सेट नहीं होगा, ठीक है। तो यहाँ पर वही दिया हुआ है। अब जैसे ये दिया हुआ है y plus three greater than nine, अब y की वैल्यू कोई भी रखते चले जाइए जिस पे ये सेटिस्फाई हो गया। अब जैसे चलो इसको भी समझते हैं, y plus three greater than nine, चलो y को वन रख के देखते हैं, तो वन क्या सही हो रहा है, देखो जरा, फोर ग्रेटर देन नाइन, नहीं अभी भी सही नहीं हुआ, तो ये वन इसकी कैटेगरी अलग हो गई। चलो ऐसे करते करते टू रखो, थ्री रखो, फोर रखो, ठीक है, फाइव रखो, ठीक है, फिर सिक्स रखो, सिक्स से भी ये सही नहीं आ रहा है, nine greater than nine, no, equal होना चाहिए, ठीक है, ये भी सही नहीं है, खुद से तो इक्वल ही होगा, ओके। चलो ठीक है, सेवन रख के देखते हैं, यहाँ पर जब सेवन रखेंगे तो टेन हो जाएगा, टेन ग्रेटर देन नाइन, इसके लिए देखो ट्रू हो गया। अब टेन रखो, इलेवन रखो, ट्वेल्व रखो, थर्टीन रखो, इसके लिए हमेशा ट्रू रहेगा, बड़ा ही नंबर आएगा। आप रख के देखो, इलेवन रखो, ट्वेल्व रखो, हमेशा ये ग्रेटर ही आएगा नाइन से। तो इन सब के लिए ये पूरा ही ट्रुथ सेट बनता चला जाएगा, ये बड़ा सा ट्रुथ। वहां पर जो इक्वालिटी वाले केस में ट्रुथ सेट में एक ही नंबर था, यहाँ पर बहुत सारे नंबर है। यहाँ पर इधर वाले नहीं लेंगे जो लेस देन, ये जो थे टेन से पहले नंबर्स, ठीक है, यहाँ पर ओके। आगे देखो यहाँ पर एग्जाम्पल, तो एग्जाम्पल में वही दिया हुआ है कि x plus four equal to six जैसे ही दिया हुआ है। अब यहाँ पर, अ, x की कौन सी वैल्यू के लिए ये ट्रू हो जाएगा, तो वही ट्रुथ सेट बन जाएगा। यानी कि टू रखते हैं तो यहाँ पर एक सिंगलटन ट्रुथ सेट जो है, सेट, सेट के कंटेक्स्ट में इसको समझाओ, समझो जरा, ठीक है, सेट आप पढ़ चुके हो, तो यहाँ पर singleton set two is a truth set यहाँ पर, ओके। अब आगे आते हैं इक्वेशन, ठीक है, इक्वेशन क्या होता है ना, open sentence containing the sign of equality. अब जैसे ऊपर हमने ये दो टाइप कैटेगरी पढ़ी हुई है, यहाँ पर या तो आपका ग्रेटर और लेस देन का साइन है या फिर इक्वालिटी का साइन है। तो ये जो ओपन सेंटेंसेस हैं यहाँ पर, ओपन सेंटेंसेस में जिसमें इक्वालिटी होती है और वेरिएबल होता है, ओपन सेंटेंस में वेरिएबल भी होता है, ठीक है, तो वो हम इसको बोलेंगे इक्वेशन, ठीक है। इक्वेट होती है, दो साइड होती हैं और बीच में इक्वालिटी का साइन होता है, ठीक है। आपको ऐसे पहचानना है कि ये इक्वेशन है और उसमें वेरिएबल हो। तो यहाँ पर एग्जांपल देखिए, three x plus five equal to twenty, इक्वेशन है। अब देखो कितने वेरिएबल की इक्वेशन है, मोर देन वन वेरिएबल भी हो सकता है। अब यहाँ पर तो सिर्फ एक ही टाइप का वेरिएबल दिख रहा है which is x, तो ये सिंगल वेरिएबल यानी कि one variable, equation in one variable, equation in one variable. यहाँ पर वेरिएबल एम है, ठीक है। यहाँ पर देखो x minus two equal to two y minus three is an equation of two variable. Why two variable? यहाँ पर दो टाइप के वेरिएबल है, एक एक्स है, एक्स टाइप का है, एक वाई टाइप का, दो कैटेगरी हो गई, दो टाइप के वेरिएबल, इसलिए हम इसको इक्वेशन तो बोलेंगे क्योंकि यहाँ पर एक तरफ स्टेटमेंट दी हुई है, इधर दी हुई है, बीच में इक्वालिटी का साइन दी हुई है और वेरिएबल्स भी हैं, इसलिए ओपन सेंटेंस है और इक्वालिटी का साइन है, तो हम कहेंगे equation in two variable. Okay, अब यहाँ पर P Q R equal to twenty four, तो यहाँ पर देखो थ्री टाइप के वेरिएबल हैं, पी क्यू आर, तो ठीक है, ये भी एक इक्वेशन है, P Q R equal to twenty four, ठीक है। अब दोनों तरफ कोई इधर नंबर है इधर वेरिएबल पार्ट है, तो ये equation in three variable. Okay, अब आते हैं लीनियर इक्वेशन, जो हमारा चैप्टर है। इक्वेशन हमने समझ लिया कि इक्वेशन क्या होती है। अब एक स्पेशल टाइप की इक्वेशन जिसको हम लीनियर कहेंगे, वो हम क्यों लीनियर कहेंगे वो समझते हैं। An equation involving one variable with highest power, main part ये है जिसकी वजह से हम उसको लीनियर बोल रहे हैं, ठीक है। हाईएस्ट पावर वन होनी चाहिए, हाईएस्ट पावर किसकी, वेरिएबल की। अब यहाँ पर जैसे मैं दो टाइप के एग्जांपल लिखता हूँ, जैसे two x plus three equal to seven, बहुत ईजी सा मैंने लिखा हुआ है। एक मैं लिख रहा हूँ two x square plus seven equal to six x, ठीक है। इक्वेशन ये भी है, इक्वेशन ये भी है, वेरिएबल इसमें भी है, वेरिएबल ये भी, और ये भी वन वेरिएबल का है, ये भी वन वेरिएबल का है, क्योंकि इसमें एक ही टाइप का वेरिएबल है which is x. मैं वेरिएबल की बात कर रहा हूँ, उसकी पावर कुछ भी हो सकती है, ठीक है। अब देखो यहाँ पर लीनियर ये नहीं है, ये लीनियर है, क्यों? हमें x की पावर देखनी है, जहां भी वेरिएबल है उसकी x की पावर यहाँ पर वन है, maximum power, highest power one होनी चाहिए, बाकी तो है ही नहीं, तो लोएस्ट हम देखेंगे नहीं, एक ही टाइप की है। अब यहाँ पर देखो, यहाँ पर x की टू पावर भी है, और कहाँ कहाँ x है, यहाँ भी है, x की पावर वन भी है, तो हाईएस्ट पावर x की इसमें कितनी होगी, टू। और मैंने क्या कहा, लीनियर होने के लिए पूरी इक्वेशन में हाईएस्ट पावर वन होनी चाहिए, मैक्सिमम पावर वन होनी चाहिए, राइट। तो ये तो नहीं हुआ, ये लीनियर नहीं है, तो ये लीनियर होगा, ठीक है। अब ऐसे हमारे सिलेबस में सिर्फ लीनियर इक्वेशन ही है, आपके सिलेबस में अभी तो हम वही पढ़ेंगे। तो any equation involving one variable, एक वेरिएबल हो और हाईएस्ट पावर वन हो उसकी, इसको हम बेसिकली डिग्री बोलते हैं, ठीक है। Is called the linear equation in that variable. तो यहाँ पर जितने भी एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं ये सब वन वेरिएबल दिया हुआ और हाईएस्ट पावर इनकी वन है। यहाँ पर five x plus seven equal to twenty two, तो वन पावर है मैक्सिमम, बाकी तो है ही नहीं, ठीक है। बाकी तो फिर यहाँ पर जीरो पावर है एक्स की, जिसको हम वन लिखते हैं, ओके। तो ये वन पावर लीनियर, ये भी लीनियर, और यहाँ पर देखो, यहाँ पर जेड दोनों में इन्वॉल्व है, जेड की हाईएस्ट पावर वन है, तो ये भी लीनियर हो जाएगा। ओके, अब remark the sign of equality in equation divides it into two sides. ठीक है, दो साइड है, एक लेफ्ट हैंड साइड बोलते हैं इसको और इधर right hand side, R H S L H S. ठीक है, ओके, यही यहाँ पर इसका मतलब दिया हुआ है। फिर अब आते हैं solution of a LINEAR EQUATION। यहाँ पर सॉल्यूशन का मतलब क्या है लीनियर इक्वेशन की। अब जैसे ऊपर हमने पढ़ा था इक्वालिटी वाले पे ध्यान दो, यहाँ पर हमने कुछ एक्स की वैल्यू ली हुई थी जिसके लिए वो सेटिस्फाई कर रहा था, एल एच एस और आर एच एस इक्वल आ रहे थे, तो वो वैल्यू जो हम फाइंड करते हैं वही सॉल्यूशन होता है ऑफ दिस इक्वेशन। ठीक है, इसको हम सॉल्यूशन बोलेंगे जो उसको सेटिस्फाई। अभी तो मैंने रैंडमली लिया कोई नंबर, ये चलो ट्राई करके देखते हैं, ये ट्राई करके देखते हैं सेटिस्फाई हो रहा है या नहीं हो रहा है। आगे हम मेथड पढ़ेंगे सॉल्व करने के लिए उसको। ठीक है, एक्स की वैल्यू निकालने के लिए वो किसके लिए एल एच एस और आर एच एस सेम आ रहा है। The value which when substituted for the variable in an equation makes L H S equal to R H S is called the solution और root of the given equation. ठीक है, वो एक्स की वैल्यू जैसे ऊपर मैंने यहाँ पर निकाली हुई थी ये x plus five equal to sixteen में, ठीक है, यहाँ पर इलेवन, तो इलेवन क्या था, इसका सोल्यूशन था जिसके लिए सेटिस्फाई हो रहा था, मतलब एल एच एस और आर एच एस सेम आ रहे थे। ओके, आगे देखते हैं कि सॉल्व करने के लिए कुछ रूल्स हैं, उनको हमें पहले समझना होगा और फिर आगे प्रोसीड करेंगे। तो rules for solving LINEAR EQUATION। अब हमें ये जो है उन पर मेन ही मेन रूल जो है यही है मेन, बाकी तो फिर बस मेथड्स हैं, करेंगे प्रैक्टिस तो समझ आ जाएगा। देखो पहले हमें ध्यान ये रखना है, we can add same number to both side of an equation. Equation दी होती है दोनों साइड, अब उसके दो साइड होते हैं, एक एल एच एस साइड एक आर एच एस साइड। ठीक है, आप दोनों साइड पर सेम टाइम पर कोई भी नंबर ऐड ऑन कर सकते हैं, लेकिन बैलेंस करने के लिए सेम टाइम दोनों तरफ होना चाहिए, यही वो कह रहा है। ठीक है, अब जैसे यहाँ पर दिया हुआ है x minus three equal to seven. ठीक है, मैं कोई भी नंबर ऐड कर सकता हूँ, मुझे कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है, बट मैं ऐड वही करूँ जिससे मेरा इक्वेशन सॉल्व होता चला जाए। ठीक है, वैसे ऐड तो कोई भी दो नंबर, कोई भी नंबर पॉजिटिव नंबर या नेगेटिव नंबर ऐड कर सकते हो। जैसे देखिए यहाँ पर मैं लिखा two x plus five equal to eight. ठीक है, ये एक इक्वेशन है। अब इसमें कोई भी नंबर दोनों साइड ऐड कर सकता हूँ, चलो मैं प्लस वन कर देता हूँ दोनों साइड, तो आप कर सकते हो। ठीक है, वन इस तरफ भी ऐड किया, वन इस तरफ भी ऐड किया। ऐसे ही सेकंड जो रूल है उसमें आप कोई भी नंबर सब्ट्रैक्ट भी कर सकते हो। That mean अगर मैं ये दे रहा हूँ, यही इसमें आप दोनों तरफ से ये घटा सकते हो। ये मैंने इस तरफ लिखा हुआ इस वजह से इस तरह लिखना पड़ रहा है, आप यहाँ लिख लो इसको, इसको ना लिख के कोई बात नहीं। Two x plus five minus two equal to eight minus two, minus two minus two दोनों तरफ मैंने लगा दिया। ठीक है, तो ये दो रूल हैं, ऐड कर सकते हैं, सब्ट्रैक्ट करते हैं सेम नंबर से। ठीक है, थर्ड आता है मल्टीप्लाई का। आप दोनों साइड नॉन जीरो नंबर से सेम नंबर से मल्टीप्लाई भी कर सकते हो। जैसे three x equal to eight दिया हुआ है, ठीक है, अब मैं यहाँ कहूँ, सोचूं कि मैं कोई भी नॉन जीरो नंबर हो, जो वो नॉन जीरो नंबर कोई भी हो सकता है, फ्रैक्शन भी हो सकता है। ठीक है, तो अगर मैं चलो फोर से दोनों साइड मल्टीप्लाई कर देता हूँ, नॉन जीरो होना चाहिए, जीरो नंबर ना हो, कोई भी चलेगा। ठीक है, लेकिन हम मल्टीप्लाई डिवाइड उसी से, मल्टीप्लाई उसी नंबर से करेंगे जिससे वो सिंप्लीफाई हो। वो आगे कैसे हो मैं बताऊंगा। ठीक है, फोर से कर दिया तो ये बैलेंस रहा। अब यहाँ पर फोर से करेंगे तो कितना हो जाएगा, ट्वेल्व एक्स, और यहाँ हो जाएगा ये थर्टी टू। ठीक है, four multiply three x, eight multiply four, thirty two. ठीक है, आगे देखेंगे, ऐसे ही आप डिवाइड भी कर सकते हो सेम नॉन जीरो नंबर से। देखो जैसे four x equal to eight दिया है, ठीक है, तो मैंने इधर भी फोर से डिवाइड दे दिया, या फिर ऐसे ना समझो, ऐसे समझ लो, इधर भी फोर से डिवाइड दे दिया। ठीक है, वो नॉन जीरो नंबर होना चाहिए। ठीक है, अब नॉन जीरो हम क्यों बोल रहे हैं, जीरो से नहीं कर सकते हम, ना जीरो से बोथ साइड हम मल्टीप्लाई करेंगे ना हम डिवाइड करेंगे। डिवाइड तो कर ही नहीं सकते, जीरो से डिवाइड पॉसिबल नहीं है। मल्टीप्लाई में क्या होगा, वो ट्रिवियल हो जाएगा। अगर दोनों साइड जीरो से मल्टीप्लाई कर दोगे तो कुछ बचेगा ही नहीं हमारे पास सॉल्व करने के लिए, जीरो इक्वल टू जीरो आ जाएगा। ठीक है, जीरो मल्टीप्लाई समथिंग जीरो, तो इस वजह से हम उसको नहीं करेंगे। ओके, आगे देखिए, तो ये मेन बेसिक रूल है। बाकी ट्रांसपोजिशन देखिए, ट्रांसपोजिशन हमारे काम आएगा एक क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए। जैसे कोई भी क्वेश्चन दी हुई है आपको, ये है, ठीक है, तो आपको आप जो है जैसे यहाँ पर एक्सप्रेशन, जैसे लास्ट चैप्टर में आपने पढ़ लिया है कि एक्सप्रेशन में टर्म भी होती हैं। ठीक है, अब यहाँ पर ये एक्सप्रेशन दिया हुआ है, बाइनोमियल है, दो टर्म है, तो टर्म को आप शिफ्ट कर सकते हो एक साइड से दूसरे साइड। तो ध्यान ये रखना है, जब आप शिफ्ट करेंगे किसी भी टर्म को, ये पूरा, ये टू एक्स पूरा एक टर्म है, ये नहीं आप समझोगे टू अलग है एक्स अलग, ये मल्टीप्लाई में है, सेपरेटेड बाय प्लस और माइनस। ठीक है, तो वो टर्म होती है। चलो फाइव को अगर मैं शिफ्ट कर रहा हूँ इस साइड, एल एच एस से आर एच एस में ला रहा हूँ, तो उसका बस साइन चेंज हो जाएगा। ठीक है, मैं फाइव को, ये प्लस फाइव है अभी, तो सेवन के साथ इधर इस वाली साइड में लेकर आ गए तो ये माइनस फाइव हो गया। ये ऐसा क्यों होता है? बेसिकली वो रूल वन पे डिपेंड करता है। रूल वन पे, रूल वन में क्या करते हैं, कोई भी सेम नंबर से ऐड कर सकते हैं। अगर यहाँ से फाइव मुझे हटाना हो तो मैं क्यों ना दोनों साइड माइनस फाइव सब्ट्रैक्ट कर दूं, मतलब माइनस फाइव यहाँ पर लगा दूं, तो देखो ये जीरो हो गया, तो two x equal to seven minus five, देखो बात वही आ गई, देखो तो इसका मतलब वही होता है। ठीक है, ओके, तो ये था ट्रांसपोजिशन। ठीक है, जिसको नहीं समझ आ रहा है एक बार फिर से देखना रिपीट करके तो आ जाएगा समझ में। ठीक है, हो सकता है एक बार में ना ना समझ आए, बाकी क्वेश्चन करते हैं तो आपको बेटर अच्छे से क्लियर हो जाएगा। ठीक है, ओके, तो देखिए एग्जाम्पल यहाँ पर, example one, solve three x plus five equal to five x minus eleven. ठीक है, रिप्रेजेंट द सोल्यूशन ग्राफिकली, ये बाद में देखेंगे। तो सॉल्व करने के लिए आपको ध्यान ये रखना है, लाइक और अनलाइक टर्म्स आप पीछे पढ़ चुके हो। लाइक टर्म्स कौन सी होती हैं, जो सेम कैटेगरी की होती हैं, एक ही जैसी दिखने में होती हैं, जैसे कि एक्स स्क्वायर और two x square, three x, four x, मतलब सेम टाइप की, जिसमें वेरिएबल पार्ट बिल्कुल सेम टू सेम होता है, उनके कोएफिशिएंट में कोई भी नंबर हो फर्क नहीं पड़ता।
तो वो लाइक टर्म्स होते हैं, ठीक है, और कांस्टेंट तो कांस्टेंट सेम टाइप के हो जाएँगे। ओके, तो उनको आपको करना क्या है, सॉल्व करते टाइम आपको ध्यान ये रखना है, जब आप सॉल्व करो तो उनको लाइक लाइक टर्म्स को सेम साइड रखो, कैसे भी करें। अगर नहीं भी है तो आप उनको शिफ्ट करो, कुछ भी करो, सेम साइड रखो। ऐसा हो, ऐसा करने से क्या होगा, लाइक टर्म्स आपकी कंबाइन हो जाएँगी, इधर ऐड और सब्ट्रैक्ट, ठीक है। अब यहाँ पर three x plus five equal to five x minus eleven है, तो आप क्या करेंगे, अब जैसे यहाँ पर फाइव एक्स है, दूसरी साइड है, और एल एच एस साइड में थ्री एक्स है, तो ये लाइक टर्म्स है, ये एक्स टाइप की, ये भी एक्स टाइप की, ये कांस्टेंट नंबर्स है, तो कांस्टेंट कांस्टेंट से कंबाइन हो जाएगा, लाइक टर्म्स लाइक टर्म्स है। तो इसके लिए आपको या तो फाइव एक्स को इधर शिफ्ट करो या फिर इसको इधर शिफ्ट करो, वो आपकी मर्जी है, ठीक है। चलो अब यहाँ पर इन्होंने क्या करा है, इस साइड को पहले यहाँ लिख लिया है और इसको इधर लिख लिया है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। इन्होंने चेंज ही कर दिया, ये चीज इधर लिख दी, ये चीज इधर लिख दी, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। अब यहाँ पर फाइव एक्स ऐसा क्यों लिखा है, क्योंकि ये बड़ा नंबर है इससे। Okay, five x minus eleven equal to three x plus five. अब यहाँ पर थ्री एक्स को अगर इधर शिफ्ट करते हैं, ये इधर आर एच एस साइड में था, जब पूरे थ्री एक्स को इधर शिफ्ट करेंगे इस टर्म को, तो ये माइनस थ्री एक्स हो जाएगा, माइनस फाइव एक्स माइनस, और इलेवन माइनस का था इस साइड, इसको इधर शिफ्ट किया। अगर पूरे को इधर इंटरचेंज कर दिया उससे फर्क नहीं पड़ेगा, बट अगर थोड़ा थोड़ा कर रहे हैं तो वो चेंज होता है। टर्म अगर शिफ्ट कर रहे हैं ओनली टर्म, तो माइनस इलेवन इधर शिफ्ट करेंगे तो प्लस इलेवन हो जाएगा। बस हमने कुछ नहीं करा, लाइक को लाइक के साथ सेट करके रख दिया है, ठीक है। यही लिखा है ट्रांसपोजिंग वगैरह वगैरह। ओके, अब आप, आप क्या करेंगे, इसको कंबाइन करेंगे, five x minus three x, आपको पता होना चाहिए क्या होगा, टू एक्स, ठीक है। फाइव एक्स में से थ्री एक्स सब्ट्रैक्ट करेंगे तो टू एक्स आ जाएगा, प्लस का आएगा क्योंकि ये बड़ा नंबर है। Five plus eleven sixteen. Okay, now अब two x equal to sixteen आ गया। अब क्या करेंगे, तो अब आपको कैसे भी करके एक्स के कोएफिशिएंट में वन होना चाहिए। तो वन होने के लिए एक्स के मल्टीप्लाई में टू है, तो उसको हटाने के लिए आप क्या कर सकते हो, या तो दोनों साइड, बोथ साइड टू से डिवाइड दे दो, ऐसे करके इधर डिवाइड ये कट जाएगा, इधर ये एट आ जाएगा, तो एक्स इक्वल टू एट आ गया। या फिर जब भी ऐसी सिचुएशन आ जाए बिल्कुल लास्ट में जाके एक सिंगल टर्म बचे और उस सिंगल टर्म में वेरिएबल के साथ कोई नंबर भी अटैच है मल्टीप्लाई में, तो उसको हटाने के लिए आप दूसरी साइड उसको शिफ्ट करेंगे। तो एक चीज का ध्यान रखना, जैसे मैंने ट्रांसपोजिशन में बताया कि अगर प्लस में या माइनस में एक साइड से दूसरे साइड में आते है तो उसका साइन चेंज हो जाता है, तो वो उस केस में होता है। बट यहाँ पर क्या होता है, अगर ये टू मल्टीप्लाई में है और दूसरी साइड अगर शिफ्ट करें तो वो डिवाइड में जाएगा, साइन नहीं चेंज होगा। टू है तो टू ही रहेगा, माइनस टू नहीं होगा वो, बस वो डिवाइड में जाएगा। आर एच एस में जो कुछ भी है, यहाँ तो सिर्फ सिक्सटीन था, उसके थ्रू आउट डिवाइड में जाएगा। ओके, अब यहाँ पर सिर्फ सिक्सटीन था, तो टू डिवाइडेड करेंगे यहाँ पर सिक्सटीन में, तो यहाँ पर x equal to, अब यहाँ पर ये डिवाइड में गया तो यहाँ वन बचेगा मल्टीप्लाई में, x के मल्टीप्लाई में, तो x equal to sixteen by two और ये एट हो जाएगा। तो ये हमारा सोल्यूशन आ गया x equal to eight, that means ये x की वैल्यू है जो इसको सेटिस्फाई करेगी। अब यहाँ पर एक्सरसाइज में आपकी चेक करने के लिए भी आएगा। यहाँ पर एक प्लस पॉइंट ये है कि आपको आंसर देखने के बजाय आप खुद से सेटिस्फाई करा के देख लो, अगर वो सेटिस्फाई हो रहा है तो ये हमारा आंसर सही है। ओके, रिप्रेजेंट में कुछ नहीं है, नंबर लाइन बनाएंगे, उसमें इंटीजर्स नंबर्स रिप्रेजेंट करिए जीरो वन टू, कुछ नेगेटिव भी कर दी, नेगेटिव ज्यादा करने की जरूरत नहीं क्योंकि हमारा पॉजिटिव नंबर आया हुआ है। ओके, तो यहाँ पर देखिए एट, तो एट को बना दीजिए यहाँ पर सॉलिड डॉट से रिप्रेजेंट हो गया, बस बहुत सिंपल है, कुछ नहीं उसमें। ओके, अब यहाँ पर चेक करने को नहीं कहा गया है, चेक हम क्या करेंगे, जो भी हमारा इक्वेशन दिया होता है three x, three x plus five और five x minus eleven, x की वैल्यू एट आई हुई है, चलो रख के देखते हैं, हमारा एल एच एस और आर एच एस सेम आना चाहिए, तो यहाँ पर एट रखेंगे plus five, five eight minus eleven, multiply करिए ट्वेंटी फोर प्लस फाइव और यहाँ पर फोर्टी माइनस इलेवन, तो ये कितना आ जाएगा ट्वेंटी नाइन, और यहाँ भी सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ये कितना आ जाएगा ट्वेंटी नाइन, मतलब L H S equal to R H S. तो हमारा आंसर हमने चेक भी कर लिया, ऐसे ही आपको चेक करने हैं एक्सरसाइज में अपने आंसर्स को, verify your answer, check your answers, ये स्टेटमेंट लिखा होगा। अगर एग्जाम में वो लिख कर आता है तो आप करिए चेक, अदरवाइज मत करिए, रफ में कर, देख कर देख लिया अपने सेटिस्फेक्शन के लिए। ओके, तो ये था इसका सॉल्यूशन। ठीक है, आगे और थोड़ा सा डिफरेंट डिफरेंट तरीके की क्वेश्चंस दी होंगी, उसको हम देखेंगे। अब जैसे ये दिया हुआ है, देखो सब में एक यूनिक वे मैंने स्टार्टिंग में ही बता दिया है आपको, after all at the end like like terms he combine करनी है, कहीं पर जरूरत पड़ने पर एलसीएम वगैरह भी लेना पड़ेगा आपको। ओके, तो यहाँ पर देखो थ्री एक्स है, माइनस वन बाई फोर है, अब वन बाई फोर तो एक कॉन्स्टेंट नंबर है, इसमें तो कोई वेरिएबल है ही नहीं, हालांकि फ्रैक्शन है ये, ठीक है, और इधर एट है, ये भी कॉन्स्टेंट है, तो कॉन्स्टेंट को कॉन्स्टेंट के साथ रख लेते हैं। तो वन बाई फोर माइनस का है, ये पूरा नंबर को ध्यान से देखो, सिर्फ फोर को शिफ्ट नहीं करना है यहाँ पर, पूरे वन बाई फोर को करना है, पूरे टर्म है ये, तो माइनस वन बाई फोर को इधर शिफ्ट करेंगे तो ये एट के साथ जाएगा, eight plus one by four, इधर सिर्फ थ्री एक्स बचा। इधर आप एलसीएम लेंगे आप, ठीक है, इसको कंबाइन करेंगे, जो भी नंबर आएगा थर्टी थ्री बाई फोर, मतलब three x equal to thirty three by four आया। अब three x equal to thirty three by four, अब आप क्या करेंगे, यहाँ पर ये जो आपको तो एक्स इक्वल टू समथिंग लाना है ना, एक्स इक्वल टू कोई नंबर, तो यहाँ तो मल्टीप्लाई में वन होना चाहिए, तो थ्री को हटाना पड़ेगा, और थ्री मल्टीप्लाई में है, उसको दूसरी साइड लेके जाएंगे तो ये कैसा हो जाएगा, डिवाइड में जाएगा, मतलब डिवाइड में कहाँ जाएगा, थर्टी थ्री के डिवाइड में, न्यूमरेटर के डिवाइड में, तो ये फोर के साथ यहाँ पर मल्टीप्लाई में आ जाएगा। मतलब डिवाइड का मतलब जो यहाँ पर आर एच एस में जो भी दिया हुआ था न्यूमरेटर पार्ट उसके डिवाइड में। ओके, तो यहाँ पर ये फोर मल्टीप्लाई है, अब इसको आप काट दीजिए, इलेवन बाई फोर आ जाएगा, इसको उन्होंने मिक्स्ड में बना दिया है, two and three by four. Okay, तो ये आपका आंसर था। इसको भी आप अब जैसे ये रिप्रेजेंट करना, ये आप जो है ना वो जो चैप्टर था हमारा स्टार्टिंग में वन और टू आई थिंक था, उस, उसमें आप सीख चुके हैं कि कैसे इसको रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। मिक्स्ड वाले भी सीख चुके हैं, मतलब अगर आपसे कहा जाए इलेवन बाई फोर को कैसे रिप्रेजेंट करना है तो आपको आना चाहिए, ठीक है। इसको मिक्स्ड में बना लेंगे, ओके। मैं एक बार रिमाइंड करा देता हूँ शॉर्ट में। तो ये टू है, टू के बाद समथिंग थ्री बाई फोर है ना, तो टू और थ्री के बीच में आपको देखना है, और टू और थ्री के बीच में पार्टीशन करने हैं, कितने, फोर पार्टीशन करने हैं, वन टू थ्री फोर, और फोर में से लेने कितने हैं, कौन सा part, third part, one two three, तो इसलिए ये देखो टू के बाद two and three by four, तो ये जो, ये जो डॉट दिया हुआ है सॉलिड, पूरी नंबर लाइन पे ये रिप्रेजेंट हो गया, ठीक है, ओके। अब ये देखिए सेकंड पार्ट इसका, ये भी इजी है, इसमें, अ, two, two by three multiply x दिया हुआ है। अब देखो जब भी ऐसी सिचुएशन आपको दी हो, ठीक है, तो वेरिएबल ये जो दिख रहा है ना टू, ये भी न्यूमरेटर है, ये तो ये, ये मल्टीप्लाई में आ जाते हैं, इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो, two by three multiply x लिखा है ना, इसको आप टू एक्स बाई थ्री लिख सकते हो, plus one equal to five दिया हुआ है। अब यहाँ पर देखो ये कांस्टेंट है, लाइक लाइक टर्म्स को अलग रखो, इसको इधर ले आइए तो two x by three five minus one, तो ये हो जाएगा four, two x by three equal to four. अब आप क्या करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई, ठीक है, उसको भी समझाता हूँ। Two x by three equal to four, ठीक है, अपॉन में वन लिख सकते हैं डिनोमिनेटर में इसके, ठीक है। अब क्रॉस मल्टीप्लाई का मतलब ये होता है कि जैसे ये डिवाइड में है इस तरफ, तो उसको यहाँ मल्टीप्लाई में लेके जाएँगे, ठीक है, इसको यहाँ पर मतलब ये क्रॉस मल्टीप्लाई होता है, न्यू इधर वाले न्यूमरेटर का इसके डिनोमिनेटर से, इधर वाले न्यूमरेटर का इसके डिनोमिनेटर से, ठीक है। अब जैसे टू एक्स मल्टीप्लाई में तो टू एक्स ही रहेगा, थ्री उसको दोनों अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट साइड में लिखते हैं, टू एक्स को यहाँ थ्री फोर, ठीक है, तो two x equal to three into four है। अब ये भी तो हटाना है क्योंकि एक्स इक्वल टू समथिंग लाना है, तो इसको डिवाइड में भेजो, किसके, इस पूरे के डिवाइड में, जो भी आर एच एस में होता है उसको थ्रू आउट, ठीक है, three by four divided by two, इसको कट कर दीजिए तो एक्स इक्वल टू सिक्स आ गया, थ्री इंटू टू, तो ये आपका सोल्यूशन आ गया, ठीक है, इसको रिप्रेजेंट कर देंगे, ठीक है। तो ये जो है एग्जाम्पल थ्री इसी तरह है, ओके। एग्जाम्पल फोर देखते हैं। अब फोर में आपके ब्रैकेट्स भी दिए हुए हैं, कुछ नहीं, बाकी तो इजी है, बस ब्रैकेट्स को पहले सॉल्व कर लो। ब्रैकेट्स के लिए आप क्या, क्या करेंगे, ब्रैकेट ओपन करेंगे। अब जब भी ब्रैकेट ओपन करते हैं ब्रैकेट के बाहर देखो यहाँ पे टू लिखा हुआ है, टू मल्टीप्लाई ब्रैकेट, और ब्रैकेट के अंदर एक बाइनोमियल दिया हुआ है, एक एक्सप्रेशन दिया हुआ है। तो आप ब्रैकेट हटाएँगे तो यहाँ पर जो बाहर टू है तो ये अंदर थ्रू आउट डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, मतलब एक्स से भी मल्टीप्लाई में जाएगा, फाइव से भी मल्टीप्लाई में जाएगा। तो यहाँ पर जब इसको ओपन करेंगे तो टू एक्स हो जाएगा, two multiply minus five minus ten हो जाएगा। सब में ऐसा ही करेंगे जहां जहां दिया हुआ है, थ्री मल्टीप्लाई दिस ब्रैकेट, तो यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा थ्री एक्स Three minus two minus six. ऐसे ही आर एच एस पार्ट में एट दिया है, ये तो सेपरेट है बिल्कुल, एट प्लस अलग रखेंगे, यहाँ पर सेवन का इससे मल्टीप्लाई करेंगे। ओके, तो seven multiply x, seven x, seven multiply minus four, minus twenty eight. तो रिमूविंग ब्रैकेट्स, ब्रैकेट्स रिमूव तभी होंगे जब आप इसको अंदर बाहर जो मल्टीप्लाई में दिए उसको आप डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। अगर बाहर वन होता तो फिर कोई फ-, फ-, उसको, उसका एक ट्रिवियल हो जाता। अब सिंपली ब्रैकेट ओपन करके लिख सकते थे क्योंकि वन का इससे मल्टीप्लाई करेंगे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ओके, अब देखो ऐसा करने से ये आ गई क्वेश्चन हमारी, ये क्वेश्चन है हमारी। ओके, अब यहाँ पर देखिए लाइक लाइक टर्म्स को ध्यान दीजिए, सब सेम साइड कर लो लाइक लाइक टर्म्स को, या फिर उससे पहले सेम साइड पर जितना भी सॉल्व हो रहा है उसको सॉल्व कर लो। अब जैसे इस तरफ टू एक्स और थ्री एक्स दोनों प्लस में ऐड हो जाएँगे तो ये फाइव एक्स हो जाएगा, माइनस टेन और माइनस सिक्स कितना हो जाएगा, माइनस सिक्सटीन हो जाएगा। ऐसे ही आर एच एस पार्ट में देखो eight plus seven x minus twenty eight है, तो एट और माइनस ट्वेंटी एट तो कंबाइन हो सकते हैं ना, तो सेवन एक्स माइनस ट्वेंटी हो जाएगा। अब आप शिफ्ट करिए, अब हमने थोड़ा सा और सिंप्लीफाई कर लिया है क्वेश्चन को, ठीक है। आप सेवन एक्स को इधर शिफ्ट कर सकते हो या फिर इसको इधर शिफ्ट कर। देखो इन्होंने क्या करा, छोटे नंबर को हमेशा शिफ्ट कर रहे होते हैं क्योंकि छोटा नंबर इधर प्लस में है फाइव एक्स, इधर जाके वो माइनस एक्स में हो जाएगा तो ओवरऑल हमारा प्लस में ही आएगा, ठीक है। आप वैसे इसको, इसको इधर भी शिफ्ट कर सकते हैं, वो बाद में जाके माइनस से माइनस कट जाएगा। ओके, तो उन्होंने सेवन एक्स माइनस ट्वेंटी इधर लिखा और ये ऐसे लिखा। अब ये पूरा हमने इधर शिफ्ट कर दिया है तो यहाँ पर साइन कुछ नहीं चेंज होगा, इन्होंने तो बस इसको इन्वर्ट इस तरह करके लिख दिया है बस। ओके, अब seven x minus twenty, five x minus sixteen है, सेवन एक्स इसमें फाइव एक्स को इधर शिफ्ट करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस फाइव एक्स और ये ट्वेंटी इधर आएगा तो ये माइनस का ट्वेंटी था तो ये प्लस का हो जाएगा, ट्रांसपोज कर दिया। ओके, अब इसको सिंप्लीफाई कर दो, ये भी लाइक टर्म है, ये भी लाइक टर्म है, तो two x equal to four. अब इसको टू हटाने के लिए मल्टीप्लाई में एक्स के, तो पूरा हटाएँगे तो थ्रू आउट फोर के नीचे जाएगा डिवाइड में, तो ये four divided by two, answer is two. तो ये सोल्यूशन आ गया। अब आप इसको वेरीफाई भी कर सकते हो, इसमें सब्सटीट्यूट करके जहाँ भी एक्स है उसको सेटिस्फाई कराओ, L H S equal to R H S आ जाएगा, ठीक है। तो ये क्वेश्चन था आपका, ठीक है। अब ये फाइव भी हो जाएगा। आपको सबसे पहले यहाँ पर क्रॉस मल्टीप्लाई करना है क्योंकि यहाँ पर एल एच एस पार्ट में न्यूमरेटर में भी एक एक्सप्रेशन है, डिनोमिनेटर में भी एक्सप्रेशन है, इधर थ्री बाई फाइव है। तो सबसे पहला काम है आपको क्रॉस मल्टीप्लाई करने का। क्रॉस मल्टीप्लाई मतलब टू एक्स मल्टीप्लाई फाइव हो जाएगा ब्रैकेट का, थ्रू आउट करेंगे मल्टीप्लाई, ये नहीं सिर्फ टू एक्स से, ठीक है। थ्री मल्टीप्लाई दिस, तो यहाँ पे थ्री मल्टीप्लाई दिस हो जाएगा। अब ब्रैकेट्स ओपन होंगे। अब ये पीछा क्वेश्चन बन गया लास्ट एग्जाम्पल फोर वाला। अब आप इजीली इसको सॉल्व कर सकते हैं। सिक्स में देखो, सिक्स में कुछ नहीं है, थोड़ा सा ये इस परसेंटेज का कंसेप्ट इंट्रोड्यूस कर दिया यहाँ पर, ठीक है। तो देखिए उसको आप यहाँ पर इसमें x माइनस ट्वेंटी फोर में sorry x minus forty percent of x equal to twelve ठीक है? अब यहाँ पर फोर्टी परसेंट ऑफ़ एक्स इतने पार्ट को सॉल्व कर लो। इसका मतलब क्या होता है? अलग से चाहो तो सॉल्व कर लो। फोर्टी परसेंट ऑफ़ एक्स का मतलब क्या है? Forty divided by hundred multiply x zero से ज़ीरो कैंसिल कर दो फोर बाई टेन मल्टीप्लाई एक्स तो ये फोर एक्स बाई टेन हो जाएगा। तो यहाँ पर वही लिखा है। इन्होंने इसकी जगह पर ये शिफ्ट कर दिया। ये लिखा है। इसका मतलब ये होता है। बाकी तो सेम है सिंप्लीफाई करो, ठीक है? तो ज़ीरो से ज़ीरो कट जाएगा, ठीक है? यहाँ पर फोर बाई टेन इसको भी आप और कट कर सकते हो, टू एक्स बाई फाइव, ठीक है? तो टू एक्स ये आ गया, सिंप्लीफाई हो गया, ओके? इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो ये आ जाएगा। देखिए, अब इसको एलसीएम लेंगे यहाँ पर। अब देखो, यहाँ पर x अपॉन में वन कर दिया हमने, कुछ नहीं है। देखो, यहाँ पर फ्रैक्शन आ गया तो आपको एलसीएम ही लेना पड़ेगा, तभी आप कंबाइन कर पाओगे। लाइक टर्म्स तो हैं, ठीक है, ये भी एक्स टाइप का है और ये भी एक्स टाइप का है तो आपको एलसीएम लेना पड़ेगा, ठीक है। जब आप एलसीएम लेंगे तो एलसीएम वही सिंपल तरीके से हम लेते हैं फाइव, वन और फाइव का एलसीएम है फाइव है, वन से यहाँ डिवाइड देंगे फाइव, तो five multiply x five x हो जाएगा। ऐसे फाइव में यहाँ डिवाइड देंगे one, one multiply two, two x. और यहाँ पर देखो, यहाँ ये जो माइनस था इस वजह से यहाँ पर ये माइनस भी आ गया, ओके। अब आप इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करिए, या फिर इसको ये जो डिवाइड में थ्रू आउट एल एच एस में डिवाइड में है पूरे में, तो इधर जाएगा ये, ये मल्टीप्लाई में जाएगा, ओके। तो यहाँ पर मल्टीप्लाई कर दीजिए तो ये आ जाएगा ट्वेल्व मल्टीप्लाई फाइव, ठीक है, five x minus two x, ये सिक्सटी हो जाएगा। अब देखो यहाँ पर ये थ्री एक्स हो गया, five x minus two x, अब थ्री यहाँ पर डिवाइड में चला जाएगा। इन्होंने यहाँ पर मल्टीप्लाई इस वजह से नहीं कहा था क्योंकि हमें कट करने में आसानी रहती है, हालाँकि कर सकते थे सिक्सटी आ जाता, ठीक है। तो इसको आप अवॉइड करिए, ठीक है, मल्टीप्लाई लास्ट पर जाके करो तो बेटर है। तो ये ट्वेंटी आ गया। अब आप इसको सेटिस्फाई करा दीजिए तो ये सही आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ भी देखिए सेवन एग्जाम्पल में आपको बीच में माइनस साइन है तो ये अलग दिया हुआ है क्योंकि पूरा throughout five x minus three x के डिवाइड में है, इधर थ्री एक्स माइनस टू के डिवाइड में है, ठीक है ना। तो equal to two by three ये दिया हुआ है, ओके। तो यहाँ पर आप एलसीएम लेंगे पहले, ठीक है। एलसीएम लेने में क्या होगा, टू और थ्री सिक्स आ जाएगा, तो यहाँ पर टू से डिवाइड देंगे थ्री, यानी कि थ्री का इसमें थ्रू आउट मल्टीप्लाई होगा। तो ये ब्रैकेट के बाहर हमें ब्रैकेट लगाना पड़ा पहले, क्योंकि हमें इसमें पूरे में मल्टीप्लाई करके दिखाना है, ठीक है। ऐसे ही यहाँ पर भी two multiply three x minus two, यहाँ पर आप डिवाइड करेंगे थ्री से, टू आएगा, टू को यहाँ थ्रू आउट मल्टीप्लाई कर दिया, तो ये माइनस यहाँ आ गया। अब आप क्या करेंगे, वही यहाँ पर पहले सिंप्लीफाई करेंगे, ब्रैकेट्स को ओपन करेंगे, ठीक है, डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, यहाँ जितना भी सिंप्लीफाई हो रहा है उसको सिंप्लीफाई कर देंगे, ठीक है। सिक्स को इन्होंने इधर शिफ्ट कर दिया, ये थ्रू आउट था, सिक्स को इधर भेजेंगे तो ये मल्टीप्लाई में जाएगा, टू के साथ मल्टीप्लाई में, तो उन्होंने वही करा, ठीक है। उसके बाद जाके फिर इसको सिंप्लीफाई आप कर सकते हो, ये टू हो जाएगा तो ये फोर, तो नाइन एक्स माइनस फाइव। अब अब आप क्या करोगे, अब तो सिंपल हो गया, ठीक है। फाइव को इधर लाइक लाइक टर्म्स इधर लेकर आएँगे फोर, ठीक है, फाइव और फोर नाइन हो जाएगा, nine x equal to nine, nine यहाँ पर एक्स के मल्टीप्लाई में डिवाइड में करेंगे तो वन आ जाएगा, ठीक है, इस तरह है ये क्वेश्चन। उसके बाद एग्जाम्पल एट देखिए, एग्जाम्पल एट भी सेम वही है, इसी की तरह है। आप क्या करेंगे, इसको भी इधर शिफ्ट करके सबका एक साथ भी ले सकते हो, नहीं तो नहीं भी ले सकते हो। ऊपर वाले क्वेश्चन में जैसे ये दिया हुआ तो इसको सिंप्लीफाई करो, इधर इसको एलसीएम लो, फिर क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो। ठीक है, यहाँ पर भी इन्होंने वही किया हुआ है। ठीक है, आप इसको ट्राई करिए। अब ऐसे ही आगे देखिए यहाँ पर एक्सरसाइज में, एक्सरसाइज में स्टार्टिंग में तो बहुत ईजी है, इसमें तो बस ब्रैकेट्स ओपन करना है और सिंप्लीफाई करना है। ठीक है, यहाँ पर मैंने कुछ क्वेश्चन किए हुए हैं, वो देखिए। एग्जाम्पल टू, एक्सरसाइज टू के किए हुए, यस देखिए ये क्वेश्चन टू है। यहाँ पर ब्रैकेट ओपन किया सबसे पहले तो, तो यहाँ डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। फाइव बाई टू है तो two multiply five by two, ये कैंसिल हो जाएगा टू से टू। ओके, अब इसके बाद देखिए ये फाइव, इधर पॉइंट थ्री था, जीरो पॉइंट थ्री फाइव, देखो ये कांस्टेंट, ये भी कांस्टेंट है, फाइव इधर शिफ्ट करेंगे तो फाइव प्लस पॉइंट थ्री, ठीक है, फाइव पॉइंट थ्री, तो टू डिवाइड में जाएगा क्योंकि यहाँ पर वन रखना है वाई इक्वल टू समथिंग, ठीक है, तो ये five point three divide by two, तो ये two point six five answer आ जाएगा। इसको डिवाइड हमने कर दिया है। ओके, अब आपको वेरीफाई करना है, वेरिफिकेशन, तो यहाँ पर जहाँ y है इसकी वैल्यू रख के देखते हैं क्या L H S equal to R H S आ रहा है, हमने रखा यहाँ पर, फिर ब्रैकेट ओपन किया, ठीक है, हालाँकि आप अंदर सॉल्व करके फिर टू से मल्टीप्लाई भी कर सकते थे, मैंने नहीं किया है, अलग अलग डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, ये हो गया। ठीक है, फाइव पॉइंट थ्री माइनस फाइव, इधर फाइव पॉइंट थ्री में से फाइव माइनस करेंगे तो point three, point three equal to point three, L H S R H S same आ गए। ठीक है, आगे देखिए, अब इसमें ये जो क्वेश्चन दिए हुए हैं एग्जाम्पल मैं बता चुका हूँ, ब्रैकेट्स ओपन करेंगे, लाइक लाइक्स को कंबाइन करेंगे। ठीक है, ये एग्जाम्पल फोर पर बेस्ड है लगभग सेवन एट नाइन टेन, ठीक है, फाइव, और उसके बाद ये जो एग्जाम्पल फाइव पर बेस्ड है क्वेश्चन इलेवन ट्वेल्व और हाँ ये ऑलमोस्ट सारे ही ये सेम है यहाँ तक, ये वही है एग्जाम्पल सिक्स वाला। ठीक है, थर्टीन में देखो यहाँ पर आपको एलसीएम लेना है बस, ट्वेल्व हो जाएगा तो ये फोर एक्स और थ्री एक्स, बाकी क्रॉस मल्टीप्लाई करना है। ठीक है, देखो आगे फिर सेवनटीन एटीन, ये एग्जाम्पल सेवन एट की तरह है, जैसे एग्जाम्पल सेवन एट दिए सेवनटीन एटीन नाइनटीन ट्वेंटी। ठीक है, लास्ट के कुछ क्वेश्चन है थोड़ा से मेथड वही लगेगा, थोड़ा सा उन्होंने बड़ा कर दिया उसको, लेंदी बना दिया है क्वेश्चन, लॉन्ग क्वेश्चन की तरह। अब यहाँ पर ये दिया हुआ है, ठीक है, तो टू, ये टू का इस ब्रैकेट से मल्टीप्लाई होगा डिवाइडेड बाय थ्री, ऐसे फोर है, ठीक है, two x minus three divided by five, ठीक है, अब फोर ब्रैकेट में two x minus three upon, फिर जाके आप क्या करेंगे यहाँ पर इसको अंदर मल्टीप्लाई करेंगे और यहाँ एलसीएम लेंगे इस तरफ, ठीक है, और फिर क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे लास्ट में सिंप्लीफाई करके। ओके, ठीक है, तो मैं यहाँ पर एक क्वेश्चन आपको बता देता हूँ, ये जो है कौन सा है, ट्वेंटी फोर है I think, हम्म, देखिए ट्वेंटी फोर देखिए यहाँ पर ट्वेंटी थ्री ट्वेंटी फोर लगभग एक जैसे ही हैं। जैसे ये था तो ये न्यूमरेटर पार्ट है और ये यहाँ पर अपॉन में वन है, तो ये थ्री मल्टीप्लाई दिस ब्रैकेट, ठीक है, तो seven x minus one upon four, और यहाँ पर ये दिया हुआ है ब्रैकेट के अंदर टू एक्स और ये माइनस बाहर है, तो वन माइनस, ये पूरा, ये जो पूरा एक टर्म है, ठीक है, सिंगल टर्म वो जो कि माइनस की है। यहाँ मैंने अगले स्टेप में क्या करा, अपॉन में वन करके ब्रैकेट के अंदर ही एलसीएम ले लिया, और ये जो बाहर माइनस था इसको मैंने अंदर डिस्ट्रीब्यूट कर दिया है, ठीक है। बाहर का जो माइनस था तो ये माइनस टू एक्स हो गया और ये माइनस था ये प्लस का हो गया, तो ये अब प्लस ही रह जाएगा। ओके, यहाँ जाके ये इसको भी मैंने ऐसे ही रखा, आगे जाके एलसीएम ले लिया है, ठीक है। अब यहाँ भी ब्रैकेट के अंदर ही अंदर वन और टू का एलसीएम टू आया, फिर यहाँ पर ये minus two x multiply two, तो ये माइनस फोर एक्स, और ये as it is one minus x लिख दिया मैंने यहाँ पर। ओके, उसके बाद इसको कंबाइन किया यहाँ पर, क्योंकि माइनस फोर एक्स और माइनस एक्स कंबाइन हो सकते हैं, लाइक टर्म्स है, तो वन माइनस फाइव एक्स बचेगा, ये वाला वन माइनस फाइव एक्स, ये एज इट इज रखा, इसको मैंने ब्रैकेट खोल कर मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है। फिर जाके यहाँ भी एलसीएम ले लिया, ठीक है, आर एच एस पार्ट में वन और टू का, इसको कंबाइन कर दिया मैंने, ठीक है। उसके बाद फिर ये पार्ट मैंने क्या करा है, इधर शिफ्ट कर दिया, ये पूरा प्लस में था इधर, ठीक है। जब इधर प्लस था दूसरी साइड जब शिफ्ट करेंगे इसको तो ये माइनस का दिस पूरा पार्ट आ जाएगा, ठीक है। मैंने पूरा टर्म ही शिफ्ट कर दिया तो ये साइन चेंज हो गया इसका। ओके, अब यहाँ जाके मैंने ऐसा क्यों करा, हालाँकि मैं इधर भी एलसीएम ले सकता था, आप करेंगे तो वो भी सही होगा, ठीक है। इधर ये भी टू था, इधर ये टू था, तो इस वजह से मैंने इसको ऐसा कर लिया। उसके बाद इसको सेम एक साथ लिखा क्योंकि तो सेम है डिनोमिनेटर, फिर टू एक्स प्लस थ्री और यहाँ पर बाहर माइनस भी था इसलिए यहाँ पर मुझे ब्रैकेट लगाना पड़ा, ठीक है, जिससे आगे जाके ये डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। Okay, two and twenty one x minus three divide by four. अब यहाँ पर आप इसको सिंप्लीफाई करिए, जैसे करते हैं, ये माइनस, ये ब्रैकेट को ओपन करेंगे तो माइनस का वन प्लस फाइव एक्स हो जाएगा, ठीक है। आप इसको सिंप्लीफाई करेंगे, twenty one x minus three upon four, ठीक है, फिर ये इस तरह होगा two x plus three minus one plus five x, और फिर twenty one x minus three upon four, और यहाँ पर इसको सिंप्लीफाई के लाइक लाइक टर्म तो seven x plus two divided by four. अब लास्ट स्टेप क्या है, क्रॉस मल्टीप्लाई का, ठीक है। तो twenty one x minus three को इस ये ब्रैकेट लगा के आप लिखेंगे, ठीक है, ऐसे ही फोर मल्टीप्लाई दिस ब्रैकेट लगा के लिखेंगे, आप ब्रैकेट्स को ओपन करेंगे तो ये हो जाएगा, ठीक है। तो ओपन करेंगे तो forty two x minus six twenty eight x plus eight. अब लास्ट में जाके बस कुछ नहीं करना है, ये लाइक लाइक टर्म सेम है, ठीक है, शिफ्ट कर लिया, ठीक है। यहाँ पर जो ट्वेंटी एट एक्स था इसको इधर शिफ्ट किया तो ये माइनस का होगा, इसको सब्ट्रैक्ट किया फोर्टीन एक्स और ये फोर्टीन डिवाइड किया क्योंकि हमें एक्स इक्वल टू समथिंग लाना है, इसी डिवाइड में चला जाएगा तो ये वन आ जाएगा। ओके, तो ये था आपका लीनियर इक्वेशन सॉल्व करना कैसे करना है। आपको सबसे पहले कुछ एग्जाम्पल्स प्रैक्टिस करने हैं, उसके बाद फिर एक्सरसाइज करेंगे तो बेटर समझ आ जाएगा। ओके, चलिए, थैंक यू।